कम से कम आज पर पांच लीटर का कूकर बैठाकर उसमें एक कप नमक एक स्टैंड बिठाकर 20 मिर तक उसे जरम होने दीजिए छे इंच का केक पैन लीजिए उस पर बटर पेपर लगाकर रेडी रखिए 125 मिलिलीटर गुन-गुना दूर लीजिए जादा गरम नहीं चाहिए वाइन टीस्पून कॉफी पाउडर 3 तेबल स्पून बिंकिंग चॉकलेट और 3 तेबल स्पून डाक कोको पाउडर 1 थर्ड कप दही और 1 थर्ड कप पानी दोनों को मिलाकर मिक्स करना है 500 ग्राम मैदे में एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और अधा टीस्पून बेकिंग सोडा लेना है 40 ग्राम मक्षन यहां मैंने अमोल बटर लिया है और 40 ग्राम टेल लेना है कोई भी अनफ्लेवर्ड वाइट ऑईल दोनों को अच्छी तरह से विस्क करना है जब तक यह कंडेंस्ट में कंसेस्टिंसी जैसा ना दिखने लगे 40 ग्राम कंडेंस्ट मेर्ट लेना है मैंने 100 ग्राम पिसी हुई चीनी लिए हमें केक कम मीठा पसंद है आपको ज्यादा मीठा चाहिए केक तो आप 500 ग्राम डालिएगा और अच्छे से मिक्स कर लिए चाहस और पानी वाला मिक्सचर डालीजिए मिक्स कर लिए अच्छे से दूद और कोको पाउडर वाला मिक्सचर डालिए तुरा सुखा मैदा डालिए इन दोनों को तीन बैचेस में एड़ करिएगा एक साथ मत डालिएगा हलके हाथ से मिक्स करिएगा इसे जादा जोर से ना मिक्स करिएगा हलके हाथ मुझे ज़िए देखिए ना जादा थीक होनी चाहिए ना जादा पानी जैसी फ्लोई होनी चाहिए रिबन जैसी जब आप इसको गिराए तो उसे रिबन जैसी कंसिस्टेंसे दिखने चाहिए पैन को पूरा ना भरे इसे तीन चौथाई तक ही भरे इसे मिनिममम 40 मिनिट तक पकने दे फिर इसे खोल के चेक करिए यहां मेरा केक बन चुका है 40 मिनिक पूरे हो गए है और यह बहुत ही बढ़िया बना है देखे चितना पॉंजी हुआ है इसे वायजएक पर रख दीजिए पैन में न रखे ठंडा होने के लिए ठंडा होने के लिए हमेशा ऐसे वायजएक पर ज़रूर रखिये और उसके उपर से एक घीला अबना है अबना ना रखें प्रणी चोड़ा हुआ, रख दीजिए. Let's decorate now. प्रणी चोड़ा हुआ, रख दीजिए. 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 प्रणी चोड़ा दीजिए. प्रणी चोड़ा हुआ, रख दीजिए. प्रणी चोड़ा हुआ, रख दीजिए. झाल झाल